आज 29 अगस्ट 2023 को यह मैठर जो है सुप्रिम कोट में लगा था यह जो इश्यू है यह जितने भी छक्षिजगर में जो बीएड श्टुडेंट का यह जजमेंट आया था सुप्रिम कोट का दोजार तेईस में अभी जजमेंट जो आया है उस जजमेंट में 2028 का जो से अपियर होए थे 36 में क्या हुआ 36 में जो नोटिफिकेशन निकाला था दोजार तेईस में उस नोटिफिकेशन में कुछ लोगों ने वह हाई कोट में चैलेंज किया था कि बीएड श्टुडेंट को कांसलिंग में आप मत बठाईए कांसलिंग में अलाव मत करिए तो हा इसमें हमने परमीशन टू फाइल एसलपी सुपरिम कोट में फाइल किया और यह मेंटर कल हमने बहुत मुस्किल से कल इसको फाइल किया और आज वह मेंशनिंग करके लगवाया आज मेंटर लगा था आइटम नुमबर 54 और कोट ने सारी चीज़ां अबजर्व करी हमारा य एक व्यक्ति चाहे आई-एस का एक्जाम हो यह अधर एक्जाम हो उसमें एक बीए स्टूडेंट भी कर सकता है में स्टूडेंट भी पीएजडी वाला भी कोई भी अप्लाई कर सकता है यह यह फंग्डमेंटर राइट है राइट टू जॉब करना राइट टू से निकाले हैं जिसमें कि बीएट स्टूडेंट बैठे हैं और एक्जामिनिशन में सलक्ट होए हैं और सलक्ट होने के बाद उनका जो कांसलिंग होती है उसमें रोक दिया गया जबकि यह जजमेंट रिट्रस्पक्टिव नहीं हो सकता है इसलिए सुप्रीम कोट ने आज गेंगे यह और पास किया है कि जितने लोग एक्जाम में बैठें जितने लोगों की ऐचल रहे जो लोगी होने इंन उनमें ये clause डाला जाए कि जो भी उनके appointment हो रहे हैं वो outcome of the high court judgment में माने जाएंगे अब high court का judgment अगर बीएड student के favor में आता है तो बीएड जितने लोग का selection हुआ है वो cancel होके बीएड student जो लोग counseling में आया है उन सबका selection होगा तो ये एक बहुत बड़ी great news है बीएड student के लिए और कन्या कुमारी से बंगाल की खारी तक जितने भी बीएड के student है जिनों है 2018 से 2030 तका exam दिया है और जिनका notification आया है वो सारे लोग जो है इस exam में आने वाले future में बैठेंगे उनका selection होगा क्योंकि retrospective effect नहीं हो सकता और ये matter जो odd judgment है ये गलत judgment है इसको refer किया जाए तीन जज़्वेंच को या पांच ज़्वेंच को ये भी हमारी prayer थी और finally ये matter issue notice हो गया है और high court का high court decide करेगी इसको और जो appointment होगा उसमें ये clause डाल जाएगा कि आपका appointment जो किया रहा ह है वह appointment एक temporary appointment किया जारा जब तक कि high court का judgment नहीं आ जाता और already जो हमारे student हमें हम क्योंकि petitioner थे नहीं वहाँ respondent नहीं थे तो हमें state को जो पिटिश्टर थे उनको ये direction दे दिया गया कि जितने भी respondent यहां पर है उनको पार्टी बनाए जाए तो ये भारत के जितने भी एडिस्टूटेंट हैं 2018 से लिए 2023 तक का उनके लिए बहुत बड़ी ग्रेट नियुक्त है ये आज़को तैंक्य ये